आजकल बैंगन भिंडी का भाव देखा है? कामवली बाई की जबान की तरह बढ़ताई चला जा रहा है. कुछ दिनों बाद सूंगने को भी नहीं मिलेगी. सोने से भी ज्यादा केम्ती हो गए ये सबजियां. सोचती हो तेरी शादी में सोने की जगर सब्सियां खरीदू. मा, हजान बार मैंने आपसे कहा है. शादी की बाद करके बोर मत करो. हाँ, हाँ, बोर तो लगीगी ना. बड़े होने की बाद मा को पूछता कौन है? मा, आपको इस वक्त गड़े मुर्दे उखारना ज़रूरी है क्या? खुशी-खुशी जाओ ना, मेरा मुर्ट क्यों खराब करी हूँ? चिकी की शादी हो गए, मिकी की शादी हो गए, सबिता के घर में तो नाती-पोती भी खेलने लगे. तेरी शादी का सपना देखकर मैंने गुणा कर दिया, जिंदिगे पर बिना शादी के तुझे घर में बिठा के रखना है? मा, आप चाहे कुछ भी बोलो, मैं अपने इरादा नहीं बदलने वाली. तू क्यों इरादा बदलेगी? मत बदल? पाजुवाले ललन के लली को देख, मातर तीन दीन छोटी है, उसकी पिछले मेने शादी हुई, और पती के साथ वाशिंग मशिन चली गई. मा, उसका नाम वाशिंग मशिन नहीं वाशिंग्टन है. मेरे लिए दोनों एक जैसी है. मेरे नसीब में तो वाशिंग मशिन नहीं लिखी है. जब से टैब बुक पे उसकी 32 निकालीवी फोटो देखी है, आग लग गई मुझ में. अंगुठा चाप. घर से कभी बाहर नहीं निकली और हनीमून मनाने सीधे चली गई टैब बुक पे फोटो देखो उसकी. मा, शादी करके फॉरण में हनीमून मनाना और सोशल मीडिया पर अपनी पिच्चेज अपलोड करना ये कोई महान काम नहीं हो के? इसके बदले अपने करियर पर फोकस करना और कुछ अचीव करना ये महान काम है. हाँ, हाँ, दुनिया अब तक कुँआ रहा हूँ? मुझे देखो, मैं देखने में खुबसूरत हूँ ना? अब कैसे करेंगी क्या शादी? किसी मंदिर पर रोक लेना, हम शादी कर लेते हैं, तब ही जाकर इनके दिल को ठंडक मिलेगी. पकवास बंकर, आप सामने देखके गाड़ी चलाईए. आप चिंता मत कीजिए, आइम इन रिलेसंसिप, एक लड़की देखें हैं, सादी करके, अगले मैंने भांडूप में सेट हो जाएंगे. देखा, सब की शादी की पूंगी बजगी, बस तू यह पीछे रह गई. चल्दी से तेरी शादी का दिन आ जाए. आप ना यह ख्या का नाम लिया ना, तो मैं इस ओटो से कूट कर भाग जाऊंगी. कूट जा बेटा, कूट जा, रोक कोन रहा है तुझे, तू कूट जाएगी न तो जंजटी खतम. अच्छा बताओ, आप धोक्ला खाएंगी क्या? नहीं, सोड़ा जयदा होता है. तू टॉपिक क्यो चेंज मैंने कई बार उन सिखा कि मुझे एक बेटा चाहिए, लेकिन उन्होंने हमेशा माना कर दिया, सिर्फ तेरे लिए. मा, मैं कई बार ये बात सुन चुकी हूँ, आप प्लीज मुझे बोर मत कीजिए, वैसे भी शादी के लिए पूरी जिंदगी पड़ी है. और नहीं तो क् मान लो न, कि मेरी शादी हो गई है. रच्चू, ये खुश खबरी तुने मुझे पहली क्यों नहीं दी? तरस गई थी मैं ये सुनने के लिए. मा, सबसे पहले तो आपने ये सास बहु का ड्रामा देखना, बंद करो. बिना ड्रामा के आपकी जिंदगी नहीं चलती क्या? अरे मा, सिर्फ दो ही बैग है. कितना हुआ भीया? हुए तो 70 है, लेकिन 100 दे दीजी. 100 रुपे क्यों दू? लगज भी तो रखा हुआ था, और यहां से खाली वापस जाना पड़ेगा. बैग सर पर उठा के लाया है क्या? तीस रुपे मांग रहे हैं, दहेज थोड़ी मा आपकी बैटी सेम कभी शादी नहीं करेंगे, वो आपकी नहीं सुनती हमारी क्या सुनेगी? रास्तानाप. हाँ, हाँ, जा रहे हैं. तीस रुपे के लिए उससे जगडा करना ज़रूरी था, क्या? पैसे पेड़ पे उखते हैं क्या? हाँ, दिव्या. हाँ, जब सब के घर जाने का टाइम हो गया, तब तू आ रही है? कोई चाने वाला मिल गया था, क्या? वो सब छोड़ कुछ खिला दे, भुख से चान जा रही है. मॉम को छोड़ने गई थी, कुछ खाया नहीं. ये क्या है? अफकोर्स, तेरी शादी का का पड़ तो नहीं होगा, पड़तों से ही. अब तू मच शुरू हो जा. पाथी नाइट, अच्छा अनुवल पाथी है, मैं तो उस दिन घर पर सूँगे. मैडम, बॉस आपको बुला रहे है, अर्जन काम है. हलो, सर, सुन्दर बोल रहा हूँ, सियो के ओफिस है, सर आपका क इसकी रेड पड़ गई, तो उनका पूरा पॉरिटिकल करियर बरबाद हो जाएगा, और उनके साथ हम सभी को जेल जाना होगा. ऐसा नहीं है, सर. ऐसा ही है. अच्छा, एक बात बताओ, इस वक्त तुम ऑफिस में ही हो? नहीं, सर, मैं तो घर की तरफ जा रहा हूँ. तो स कर दो. हм प्रवाजव कर दो नहां रूम जनला कि उनला कि आप पारी आपकते आपकते विरे आपकते रहा है साइब, एक मिनटे हो हाँ, तमारा कुरियर है हाँ, स्वारी हो प्रैक्टिस करोगे, ये, पापा आ गए, कॉर्थिक, ए, पापा, कैसा है मेरा बेटा, तो आज स्कूल में क्या किया, आज में मुर्गा बना था पापा, फेर मुर्गा बने, कितने अंडे दिये तुमने, मुर्गा अंडनन, नहीं देता पापा, अधे वा, स्मार्ट हो गयो, मुर्गी देती है, अचला, खाना लगा दो, बात मस्ती करने लगे ओ, आज कल, आपका ही बेटा, कार्तिक, ये सब छुड़ो और पहले खाना खालो, ना, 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 कार्तिक के लिए एक अच्छा सा डेकर मिल गया है, अग मेरी बात समझ में नहीं आती है क्या, उसे वाह नहीं डालेंगे, इसे डेकर में भेजने से आखिर तुम्हें प्रॉब्लम क्या है, मैं कब तक ऐसे काम छोड़कर घर में बैठी रहूंगी, घर में पैसे की कोई कमी है क्या, मैं कमा तो रहा हूँ, कार्तिक के पैदा होने से पहले, मेरा अपना करियर था, इस तरह सब को छोड़कर बैठना मुझे अच्छा नहीं लगता, इससे तो अच्छा होगा कि तुम नौकरी छोड़कर घर में बैठ जाओ, मैं कमा कर लाती हूँ, मुझे मत रोका करो, पहले ही मेरा दिमाग खराब थोड़ा शांती से खाना खाने दो, अगर करियर ही बनाना था, तो शादी क्योंकि बच्चा क्यों पैदा किया, हाँ, तुमने कहा था न कुछ सालों के बाद काम कर ले ना, ए कार्तिक, यह तुम्हारा फ्रेंड है ना, वो अपने ममी बापा के साथ घूमने गया है, उसने अचला, अचला दरबाजा खोलो, प्लीज, दरबाजा खोलो अचला, और आप में ताम करके रख दिया है इसने, रोज की जिक जिक, कर दो, कर दो, को झाज़ा है। कर दो अलोगो फिर लाई ने लाई को पालत कर दो घंदे लाई हाँ हुआ हुआ है सुनाए वहाँ बारिश होने से मौसम काफी जंडा हो गया है किस पर बिजलिया गिरा रही है खूब मज़े कर रही है हाँ हाँ क्यों नहीं तेरा बॉइफरेंड जो है हाँ पर उसके साथ फुल मस्ती हो रही है उसने तुझे बताया नहीं जल जूटी अच्छा बाइदवे तेरे ओफिस वाले क्रश का क्या हुआ उसके साथ तेरे दाल कली है नहीं वहाँ तो सूखा पड़ा होगा यार मुझे देखते है उसकी हवा निकल जाती है समझ नहाता वो क्राइम रिपोर्टिंग कैसे करता होगा कोई साथ नहीं यार जब देखो नेगेटिव बाते करती है अच्छा सुन कबर्ड में एक रेड कलर का टॉप है वहाँ लगी है आज ऑफिस वही पहन कर जा तेरे लोट्री लग जाए लोट्री लगेगी कैसे मुझ पर भरोसा है मेरी बात मानेगी तो शादी भी हो जाएगी और बच्चे भी हालो रचना क्या हुआ चुक्की हो गई असल मैं अभी से अपने बच्चों के नाम सोचने लगी थी अरे वाद तो तो मुझ से भी स्यादा फास्ट है तू सच में बहुत चालू है अच्छ मुझ से अच्पिक है तो मुझ से अच्छों के बच्चों के इंग। कि अजय कोई में घोटां टो जए नवाओ में लियां अजय कोई दो में यारे लिए अजय कोई पिर य। कि अजय का जब रोट चिर कोईदी भाई साब भाई साब आपने नमबर नोट किये ये लो अज वा रशना, महरानिया जल्दी कैसे आगी? अज कोई फैंसीरस कॉंपेशन है, इच्छा नहीं लग रहा? इडियेट्स हलो बुलिये जल्दी से ये वला नमबर नोट करो जी हाँ बुलिये TS21 TS21 CD 7785 7785 लिख्लिया मैं इड्रस कब तक दोगे? अपको अड्रस कब तक चाहिए? जितनी जल्दी हो सके मैडम, मैंश थोड़ा बीजी हूँ जैसे ही मोका मिलेगा, मैं आपको एड्रस सेंड करता हूँ ठीके फोन रखता हूँ बाई ओके बाई हाई, बजी हो हाई, नहीं नहीं आओ ना कुर्सी खाली अब और बताओ, तुम्हारा काम कैसा चल रहा है? चल नहीं रहा, रेंग रहा है वही चोरी, चकारी, मुर्डर वैसे भी क्राइम में नया क्या होता है अरे हाँ, याद आया, तुमने वो मटीरियल मंगवाया था एक मिनट यहीं कहीं था अरे, मैंने यहीं तो रखा था पता नहीं कहां चला क्या मैं तुम्हें बाद में देता हूँ आदित्या, एक्चली, मुझे तुमसे एक फेवर भी चाहिए था अच्छा, बताओ क्या है पिछले कई दिनों से आरकेपुरम फ्लाइवर पर काफी आक्सडेंस हो रहे हैं क्या तुम्हारे पास उसका रिकॉर्ड है एक्चली, मैं हर रोज आरकेपुरम फ्लाइवर से ही जाता हूँ पर तुम रेकॉर्ड का करोगी क्या उस फ्लाइवर के ओपर मैं एक स्टॉरी तैयार कर रही हूँ ठीक है, मुझे फुरसत मिलती है तो मैं डेटाबेस से डीटेल्स निकाल कर रखता हूँ अगर मैं तुम्हें एक दो दिन में दूंगा तो चलेगा ना चलेगा ठीक है ओके, मिलते हैं ठीक है, बाई रचना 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 अरे रुको क्या हुआ देखो तुम्हारे लिए क्या लाए हूँ तुम्हारा फोन तुम बूल गई थे अंदर I'm really sorry, कहीं भी रखने से बूल जाती हूँ बादाम खाये गरू Sorry, तुम्हें तकलीफ हूई अच्छा, फ्री हो तो कॉफी पीने चले मैं चलता पर मुझे आर्टिकल पूरा करना है Of course, of course काम पहले है Sorry इस हो क्या क्या है Sir, coffee Thanks यह रही तुम्हारी coffee Thank you तो तुम वडोद्रा से हो ना? नहीं मैं मुंबई से हूँ अभी जस्ट six months पहले shift हुई हूँ अच्छा बच्चा कॉनसे स्कूल जाता है What? Really? क्या मैं तुम्हें सच में एक शादी शुदा औरत जैसे दिखती हूँ नहीं नहीं तुम संसकारी लगे इसलिए मैंने सोचा तुमने वक्त पर शादी कर ली होगी मैं समझ रही हूँ तुम यह जानना चाहते हो कि मैं शादी शुदा हूँ या नहीं अरे नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है मैं तु बस अच्छा तुम्हारा तीसरा बच्चा किस क्लास में पढ़ता है मैं तुम्हें शकल से तीन बच्चों का बाप दिखता हूँ क्या और क्या क्या है कुछ भी वैसे फैमिली शुरू करना तो चाहता हूँ पर वो गमला ही नहीं मिला जिसमें फूल खिला हूँ पर जो नहीं खाता है वो जिंदिगी भर बच्टाता है अहां एक पसंद आय थी पर वो किसी और के निकली क्या करें तब से बस मैं और मेरी तनहाई अकेले में रहते हैं इंट्रेस्टिंग तो बताओ तुमारे एक्स बॉइफ्रेंड में क्या खराबी थी मुह से बद्बू आती थी क्या मेरा कोई एक्स बॉइफ्रेंड नहीं अच्छा एक है जिसे मैं पसंद करती हूँ लेकिन उसे आज तक मैंने बताया नहीं अच्छा तो डर किस बात कर दो प्रपोस हादेत्या एक लड़की होकर मैं उसे प्रपोस करूँ मेरे एडिटर का मेसेज है मुझे बहुत सारा काम है बाद में मिलें गया? हाँ हाँ कोई बाद नहीं रचना जरा सुनो मेरे एडिटर ने मुझे एक मुवी रिव्यू करने के लिए दो टिकेट्स दिया है तो अगर तुम्हारी कोई फ्रेंड आना चाहे तो मैं उसे ले जा सकता हूं तुम क्राइम दिपार्टमेंट में हो ना? तो तुम्हारा मुवी रिव्यू से क्या लेना देना? वो एक क्राइम मुवी है आचा तो अगर मैं ये कहूं कि मैं भी तुम्हारे साथ जाना चाहती हूं तो आइम शूर तुम्हें कोई आतराज नहीं होगा बिल्कुल नहीं ओके बाए ये लड़की तो बहुत फास्ट है मुझसे भी दो कदम आ गया है तुम्हारा ड्रस वाके लगी है हलो डिटेल्स लिखिये नाम सुन्दर गाड़ी मोटरसाइकल और उनकल फ्लैटनमर है वान सेक्ड़ बत्ता टाइम क्या हुआ ताइम क्या हुआ साडा ग्यार मेडम सुन्दर का फ्लैट कहां पर है पहले सीधा जाने का पछी गाड़न आएगा फिर खाने वाले हाथ की तरफ मोड़ जाओ प्लैटन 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 तुमरब वूमग रज़े तुमरब वुमग रदे नहीं वो सारी हादेत्य, नेक्स्ट टेम तेलगु नहीं हिंदी मूवी देखेंगे, कम से कम सब्टाइटल नहीं देखना पड़ेगा सब्टाइटल के चक्कर में पूरी मूवी उपर से चली गई अगर मेरे पस तक्या होता तो मैं वहीं सो जाती, इससे कहीं ज्यादा अच्छी हॉरर फिल्म्स होती है लगता है तुम्हें हॉरर फिल्म्स बहुत पसंद है अब कॉर्स पसंद है, तुम्हें नहीं पसंद? पता नहीं. पता नहीं, इससे क्या मतलब? मतलब, मुवीज में जो दिखाते हैं वो भूत, पिशाच, आत्माएं, अब कौन जाने वो होती भी है की नहीं? मेरे हिसाब से तो होती है, जैसे दिन होता है, तो रात होती है, जैसे अच्छाई होती है, तो बुराई भी होती है, उसी तरह पॉजिटिव एनरजी के साथ साथ नेगिटिव एनरजी भी होती है, जिसे हम भूत, आत्मा या पिशाच के नाम से जानते हैं. अब जर्नलिस्ट ने कहा है तो कोई ना कोई सच्चा है तो जरूर होगी इसमें इसका मतलब तुम्हें भी इन बातों में थोड़ा बहुत विश्वास है नहीं मतलब ना ही मैं कहता हूँ कि नहीं है और ना ही मैं बिलीव करता हूँ आदित्य उधर देखो कहां देखो वाइट सडी में एक औरत उसके बाल खुले हुए है उसने हाथ में मुंबत्ती पकड़ी है वो सामने से आ रही है हाँ हाँ देखी क्या खूबसूरत है यार तुम ज़रा उतर जाओ मैं उसी ले जाते हूँ आदित्य तुम भी बाकी लड़कों की तरह चांस मार रहे हो ना क्या मतलब लड़की को पीछे बिठाया नहीं कि ब्रेक बाढ़ना शुरू ताकि लड़की और करीब आ जा है अलो बिना ब्रेक के कोई भी बाइक रुकती नहीं है और वैसे भी ये बाइक मेरे भाई की है विरासत में मेरी है क्या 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 मुवी के लिए थांक्स I had a really boring time अच्छा मुझे एक बात पूछनी थी आज तुम्हारा बर्दे है क्या नहीं मेरा बर्दे नहीं है क्यों नहीं मतलब इतनी अच्छी ड्रेस पहनी है नहाद होकर सच धच के आई हो ना इसलिए तुम्हें क्या लगता है कि मैं रोज नहाती नहीं हूँ हाँ एक्चली तुम आज बहुत अच्छी लग रही हो रचना मतलब तुम मुझे रोज थ्यान से देखते हो अब क्या करू मैर्यूम पीशा ही ऐसा है क्राइम रिपोर्टर जो हूँ हूँ इसका मतलब तुम दूसरों को भी तारते रहते हो हां नजरें सिर्फ उसी को देखती ह जिसे देखर सुकून मिले अच्छा फ्लोटिंग बे ब्रेक लगाते हैं कल ऑफिस में मिलते हैं बाई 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 अलो ओ मैडम यह पर आई ए यहां पर एविंग में बी टू फ्लाट कहां पर है वो मेरा फ्लाट है ओ ज़रा दो मिरिट रुकिए हम जिस लड़की की तलाश करें थे वो यही लड़की है रशने तुम्हारे ही नाम है मैं ही रशना हूं बात क्या है सर्थ एक घंटे पहले तुम्हारे फोन पर फोन किया था उठाया क्यों नहीं अच्छा वो आपका कॉल था मेरा फोन क्यों नहीं उठाया मैं सिनिमा हौल में थी सिनिमा अभी तुमको जिसने ड्रॉप किया कौन था वो सर हुआ क्या है आप ये सब मुझसे क्यों पूछ रहे हैं मैंने पुछा कौन है वो मेरा फ्रेंड है फ्रेंड है या बॉइफ्रेंड है सौरी मैं जवाब नहीं दूँगे आखर ये सब क्या चल रहा है गाड़ी में बैठो पुलिस स्टेशन में समझाता हूँ लेकिन सर मैं आप लोगों के साथ क्यों आऊँ आप रॉंग एड्रस पर आएं प्लीज चेक कीजिए हम रॉंग एड्रस पर आएं हां ये तुमारा ही नंबर है ना हां मेरा है चुप चाब गाड़ी में बैठो तमाशा करने की ज़रुवत नहीं है वरना लोग अपने फोन पे वीडियो बनाकर इंटरनेट पे डाल देंगे वो चलेगा तुम्हें बाकी बातें पुलिस स्टेशन में बैठ के करेंगे बैठाओ चलिए चलिए गाड़ी में पिठाइए ने चल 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 अंदर बैठ चल सर शाणी ने बाठ चल बैठ नापने बोला ना आपको कोई कलत फैमी होई है सर सर प्लीज मुझे जाने दीजिए सर से कहो लड़की मिल गई है हम लोग स्टेशन आ रहे हैं इसका फोन क्यों नहीं लिया फोन शीनो इससे सर सर प्लीज आप ऐसे क्यों करें देट्या ओफिस ये तेरा बैशेंट है ना ये वर्मा वाइन्स में कुछ राड़ा हुआ है एक यूनिट भेजो वहाँ पर क्या है कि कल रात को ही हमारे बीच में जगडा हुआ था सर जगडा कैसा जगडा हम रोज लड़ते थे क्या क्या तुम्हारा पती दारूपी कर तुमको मारता पीटता और गाली देता था अरे नहीं ऐसा कुछ नहीं था सर तो फेर कल रात को जब वो ऑफिस से घर लोटे और डिनर के लिए बैठे तो मैंने कहा कि अब मैं जॉब के पुर मैं वर्फ अप्लाइ करने वाली हूं इसी बात को लेकर हमारे बीच छगडा हुआ वह बहुत हुस्से में थे आपको बड़े सापने अंदर बुलाया है चल जल्दी चल सर अंदर ही है ना? अंदर ही है सर सर अवो फाइल्स लेकर आप आराम से भीजिए सर ये रचना है एंटरी गेट पर इसी के साइन थे आखिर ये सब क्या चल रहा है सर मुझे यहां किसली लाया गया है सर सुन्दर से मिलने आज खोकर आई थी देखी मेरी बात का बोरा मतमालिये क्या आपके हस्बन का कोई अफेर था अगर था तो बताईए आप ऐसा क्यों पूछ रहे हैं सर इस लड़की को पहले कभी देखा है जानती है इंसे जान से देखे बताईए नहीं सर यह लड़की दोबहर को आपके घर पर गए थी और हम नहीं जानते क्यों कौन हो तुम और क्यों गई थी मेरे घर पर यह कौन है सर आकर यह सुब क्या चल रहा है देखे मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा आपका मतलब है कि उनका इस लड़की के साथ अफ़ेर है देखे रो ये मत अब भेर जा सकती है सुभह तक हमें पूरी जानकारी मिल जाएगे कमला किसी को भेज कियाने घर तक छुडवा दो ठीक है सर प्रभाकर इसे अंदर बठाओ आए आओ चलो खुद को समालिये अंदर आओ ने उदर नहीं यहां बैटो प्रभाकर सर कौन है यह वो सुंदर केस की सस्पेक्ट है सर सर क्या कर रहे हो तुम केस की फाइल तेयार करा था अभी छोड़े इसको मेरे साथ हां लेकिन सर आप लोगों को जरूर कोई गलत पैमी हुई है मैं जो पूछू उसका सही सही जवाब दो सुंदर क्या क्यों गई थी कौन सुंदर सर प्रभाकर रेजिस्टर दो यह नाम और फोन नंबर तुमारा ही है ना जी हां सर दोपहर सड़े गारा बज़े तुम वहां क्यों गई थी सर मैं वहां जरूर गई थी लेकिन मैं उसे जानती नहीं हूं सर आप यसे मुझसे क्यों पूछ रहे हैं इतना बड़ा गुनाह करने के बाद हमसे ही सवाल पूछ रही हो ज़्यादा भूली मत बरो जर फोटो देना आज शाम को जब हम उसके फ्लैट पर पहुंचे तो बो इस हालत में था आब बताओ क्यों मारा तुमने इसे मारा मैं उसके घर गयी थी मैंने डोर बल बजाई जवाब ना मिलने पर मैं वहां से वापस आगी आगर तुमने उसे नहीं मारा तो फिर किसने मारा सर मुझे नह रिपोर्टर हूँ और Times of India के लिए इंटर्शिप कर रही हूँ, अपने जॉब के लिए में एक स्टोरी लिख रही हूँ उसी स्टोरी की सिल्सले में मैं सुन्दर से मिलने गई थी ऐसी स्टोरी और सुन्दर के साथ उसका क्या संबग अब क्या बताऊ सर बताओ सर, आरके पुरम फ्लाइवर पर मैं एक आर्टिकल लिख रही हूँ वो उस फ्लाइवर पर डिवाइडर ब्लोक्स रखे हुए सर ट्राफिक चैम से बचने के लिए लोग उन डिवाइडर ब्लोक्स को खिसका कर वहाँ से यू टरन ले लेते हैं और चब वो चले जाते हैं तो वो ब्लोक्स वैसे के वैसे ही पड़े रह जाते हैं जो कि opposite direction से आने वाले लोगों के लिए बहुत ही खतरनाक हैं इन सब से सुन्दर की मौत का क्या लेना देना इन डिवाइडर ब्लोक्स को हठा कर यू टरन लेने वाले लोगों को खोज कर मैं बस उनका accountability लेना चाहती थी सुन्दर ने डिवाइडर ब्लोक्स खिसकाए थे इसल से तुम उसका interview लेने गई थी यही ना यह सर सुन्दर नहीं वो डिवाइडर ब्लॉक्स खिसकाए थे, यह तुम्हें कैसे पता, उस फ्लाइवर पर एक बॉना भिकारी भीक मांगता है, जो लोग वो डिवाइडर ब्लॉक्स खिसकाकर यूटन लेते हैं, वो उनकी गाड़ियों का नंबर नोड करता और मुझे दे देता है, सुन्दर का नंबर भी उसी ने दिया था, ऐसी कहानी सिनाव जिस पर हमें यकीन हो सके, हम छोटे बच्चे नहीं है जो तुम्हारी बचकानी कहानियों से पहल जाएंगे, यह बचकानी नहीं है सर, बचकानी नहीं तो और क्या है, जलो मान लेते हैं कि सुन्दर ने डि जोड़ देना यह सही है, ऐसे लोगों की क्या सोच होती होगी सर, सिविक सेंस, ट्राफिक रूल्स, क्या यह सिब इंपोर्टन नहीं है सर, ऐसे लोगों की सोच को समझने के लिए, मैं बस उनका इंटिव्यो लेना चाहती थी, हलो, सर, उसे केस की पूछता चल रही है, मैं ठीक है, लेलो पर इस मुसिबस से पीछा चुड़ाओ, हम कुछ करते है, सर, मेरे साथ हाओ, सर, प्लीज, काड़ी बहार निकालो, काड़ी निकालो, कुमार मेरा बैग लेके हो, लाए सर, काफी देर हो गई है, और बारिश में रुक नहीं रही है, इसलिए उस लड़की को तो फॉरण रिमांड होम भेज़ दो, कोस्मॉटम रिपोर्ट आजाए तो फिर पूछताज करेंगे, रिमांड होम क्यों, सर, उसको खर भेज देते हैं, अगर कोई और केस होता तो भेज देते हैं, लेकिन बरने वाला सुन्दर एक पॉलेटीशन का सीय था, और वो ही उस सब मॉनिंग में रेडी जाएए, ये मेरे घरबालों ने मुझे अलग परिशान कर रहा है, जाना ही, मैं समाल लूगा, आए, बार-बार फोन क्यों कर रहे हो, एक बार कहाना कि मैं आ रहा हूँ, यहां खाली नहीं बठा हूँ हूँ है, तो यहां खाली बठा हूँ ना, यह इतिफाक हो, यह इतिफाक है या नहीं यही तो खुजना है, पर जो भी हो, यह केस CID में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, मिनिस्टर ने मुझे डायक्ट ओर्डर्स दिये हैं, ठीक, उसे रिमान होमें शिफ्ट करो, सुबह बिलते हैं, जी सर, रिमान होम में फोन करो और कहो कि पेपर दियार करें, यह रात को वही रहेंगे, सर, मुझे रिमान होम क्यों भेज रहें, सर, प्लीज मुझे जाने दीजे, तो चुप कर, कमला, आप चाहिए, सर, इस वक्त तो बहुत देर हो गई है, सर, और बहुत तेज बारिश भी हो रही है, हाँ मैं जानता ह और रूल्स के हिसाब से हम आपको रात में यहां रोक नहीं सकते, अगर मुझे उसे मारना ही होता, सर, तो मैं अपना ओरिजिनल फोन नंबर, ओरिजिनल एड्रेस उस रिजिस्टर में क्यों लग क्या आती, सर, देखे, सुबूतों के आधार पर शक आप पर ही जाता है, अ यह सारे नंबर मुझे उसी बॉने भिकारी ने दिये थे, अगर मुझे मारना ही होता, तो मैं उन दसों का खून करती, सर्फ सुन्दर को ही क्यों मारती, कम से कम आप तो समझे सर, मैं सच कहरी हूँ, मैंने सुन्दर को नहीं मारा है, वेट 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 थोड़ा वेट पर एक भिकारी भी था, वो कौन है, और वो तुम्हें नंबर क्यों देता है, मैं जब भी वहां से जाती हूँ, वह वहीं पर होता है, वहां से यूटन लेने वालों के गाड़ी नंबर नोट करने के मैं उसे हर बार सौर पे देती हूं सर, बस इतनी सी बात है, तो इ राजेश नाम के आदमी का अड्रस लास्ट मंथ की डेट पर लिखा हूआ है, आइ मिन, वाई सुंदर, राजेश का इंटर्व्यू क्यों नहीं लिया, ये वाला, बताईए, हम, असल में लास्ट मंथ में मेरी मॉम मेरे पस रहने आई थी, उसी भाग दोड़ के चकर में मै उसे मिलवा सकती हूँ? हाँ, बिलकुल सर, बिलकुल, वो वही फ्लावर के किनारे भीक मांगता ऐसा, ओके, आप यहीं रुकिये तो, सर, आपने बुलाया मुझे? हाँ, ये गाड़ियों की कुछ डिटेल्स हैं, पता करो कि इनके खिलाफ कोई पुलिस कंप्लेइन हैं हैं, ओके सर, दूइट फास्ट मैं देखता हूँ सर, थैक्स, शक्ति, सर, मुझे सुन्दर की पोस्ट मॉटम की डिटेल्स चाहिए, जल् सर, बारिश बहुत तेज हो रही है, सर ने जैसा बोला था वैसे रिमांड हूम ले जाते हैं, प्रभाकर, जानते हो ने रिमांड हूमे क्या होता है, बिचारी परिशान है, लेट्स हेल्प आप, टाइम नहीं हैं, जल्दी करो, ओके सर, नारैना, चलो गाड़ी निकालो, जलो बैटो, एपी 05, E.A.2162, देखकर जल्दी बताओ, कहीं इसके उपर कोई केस तो रेजिस्टर नहीं है, मुझे पता है कि आपको ओफिशल रिपोर्ट लिखने में टाइम लगेगा, पर कितना, डॉक्टर? डॉक्टर के आज रिपोर्ट मिल पाएगी? टैंकियो, सर, हाँ, कहा है वो? वो, वहाँ है, सर, काशी, जाओ, देखो ज़रा, यहाँ तो कोई नहीं है, सर, यहाँ तो कोई नहीं है, तुमने कहा था, यहीं मिलेगा, तो रोज मुझे यहीं मिलता था, सर, उसको टैब बुग पीच चेक करता हूँ, शायद रचना के बारे में कुछ पता चाज़ सेगे, यह किसका फोन आला है, हलो, सर, हम लोग यहाँ पहुँच गए, यहाँ पर कोई भी नहीं है, यह लड़की छूट बोल रही है, आसपास अच्छी तरह चेक करो, वो वह वहीं कहीं होगा, ओके सर, अभी तक काम पूरा नहीं हुआ, जल्दी बेजो, सर, वो रहा है, आओ, वो आजा के बैठो, कमला, क्या हुआ, सर, वो मिला हुआ, मिल गया सर, यह देखिए, यही वो आदमी है, जिसने इसकी हेल्प किये थी, रशना, इसे ने तुमें नमबर दिये थे, जी सर, प्रभाकर, इसको इंटरोगेशन रू मिले जाओ, रशना, तुम इसके साथ जाओ, बताईए क्या बता चला, सर, मेरी ड्यूटी डॉक्टर से बात हुई, उसने बताया कि सुन्दर की बॉड़ी पर खरोच के निशान नहीं है, और नहीं किसी चोट के, और उसकी मौत कितने बज़े हुए थी, उनके हिसाब से, सुन्दर की मौत का टाइम, आधी रात के दो बज़े का है, पर वो भी कन्फरम नहीं है, टू एम, ओके शक्ती, यू में को, थैंक यू, ओके सर, शक्ती एक कॉफी पे लाता हूँ, लाता हूँ सर, सर, हमने बिल्डिंग के CCTV कैमरा की फुटेज को अच्छे से चेक किया, और सुन्दर की भीवी के घर से निकलने के बाद, सिर्फ यही लड़की उससे मिलने गई थी, इसका मतलब सुन्दर की मौत और रचना के वहाँ पहुँचने के बीच तक्रीबन दस घंटे का फर्क है, हाँ, करेक्ट सर, क्या लगता है कोई connections? सर, मैं भी वही सोच रहा था, सुन्दर और रचना के बीच कोई connection होने का, ना तो हमें कोई सबूत मिला है, और ना ही इन दोनों के बीच की हिस्ट्री का कोई नामू निशान मिला है, मुझे लगता है कि वो लड़की सच बोल रही है, वो बेकसूर है, कैसी फाल तु कहानी है सर, एक आदमी वहाँ से यूटन लेता है, और एक पागल आदमी उसके गाड़ी का नमबर नोट करता है, और ये लड़की उस आदमी से जाके नमबर लेती है, ये यंग्स्टर्स आजकल हमें बेवकूफ समझने लगे हैं, सर, हाँ, आज़ा, जिन गाड़ियों के नमबर आपने मुझे दिये थे, मैंने उनके डीटेल्स निकाल लिये हैं सर, प्रभाकर ये च्छट करो, हाँ, चलो, उट, सर, सर इस ही का ले जारे हैं सर, कोई आट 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 आट, इस ही ने तुम्हें दस गाड़ियों के नमबर दिये थे, तुमने ये नमबर किसी और को दिये, तो इन सारे नमबरों का अड्रस तुम्हें देने वाला है कौन? मेरा एक फ्रेंड है जो आट यो में काम करता है, मैं उसे गाड़ी के नमबर देती हूँ और वो मुझे एड्रस निकाल के देता है, बस इतना ही सर, आप क्या होगें सर? तुम्हारी डाइरी में जिन दस लोगों के नमबर लिखें, वो लोग मर चुके हैं, सब के सब, उन सब ने आत्म हत्या की है, ये रिपोर्ट कहती है, रचना, तुम कुछ छुपा रही हो, अगर जुट बोलोगी तो मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता, मैं सच कह रहे हूँ सर, मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है सर, इन एड्रेसे और नंबर्स के अलावा, मैं इनके बारे में कुछ नहीं जानती, प्लीज बेरीफ मी सर, तुमने एड्रेस पर डेट क्यों लिखी? ये डेट्स, उस दिन के हैं, जब उन्होंने ब्लॉक्स किसका है, और यूटन लिया, ये वही डेट्स है सर, तुम्हारी डाइरी की डेट्स, पुलिस रिपोर्ट्स की डेट्स, उनकी सियूसाइट करनी की डेट्स, सबके सब एक ही हैं, तुम डाइरी में जो भी डेट्स लिखती हो, उस दिन उनकी बहुत हो जाती है, इसका बतर क्या है? वो कुछ नहीं बोल रहा है सर, शायद गुंगा है, मुझे नहीं लगता हमें उससे कोई भी इंफरमेशन मिलेगी, अब क्या करें सर? उसके लावा और कोई सुरग नहीं है, सर, उसकी पॉकेट से ये नोट पैड मिला है, जिस पर कुछ गाडियों के नंबर लिखे हैं, ये नंबर किसका है? मैं नहीं जानती है, रचना ठीक से देखो और हमें बताओ, हो सकता है ये नंबर उसका हो, जिस ने आज ब्लॉक्स कसका है हो, और मुझे देने के लिए उस भीकादी ने ये नंबर नोट क्या होगा, कि अगले दिन जब मैं आफिस जाओंगी तो वो मुझे दे देगा, इस पन देना, इस गाड़ी का अड्रस निकालो और जितनी जल्दी हो सके मुझे बताओ, और मेक इट फास, रभाकर, शक्ति, ज़रा सेल खोलना, ये सर, घर इसे कोशिच करते है, बहुत चर्वी चड़ गई है, मुझ खोलेगा कि नहीं, बताओ, इसका मुझ खुलवाना साथ, जिस आदमी का पता अपने मांगा था, वो पीछी की बिल्डिंग में ही रहता है, काड़ी निकालो, ओके साथ, तो भाग कर चला गया, हाँ सर, मुद्ध अपके चले गए, कुछ और जंट हो तो मुझे पॉन कर दो, यहां पर मलिक कौन है, सर, वो रहे, थैंक यू, मलिक, यह सर, बोलिए, नाइक सर ने तुम से मिलने को का था, उन्होंने मुझे कॉल तो किया था, कैसी जानकारी चाहिए अप, मलेक, वो जो वारकेपुरम फ्लाइवर है ना, बहां से इस गाड़ी ने यूटन मारा था, इसके बारे में पता करो ना? शोर सर, मैं चेक करके बताता हूं, आप बैठिये, थैंक्स. रचना, आईए सर, आ, फ्लाइट नेमबर, वन फाइस एरो फोर सर, यह यह वो फ्लाइट सर, क्या कर रहे हैं, बैल इस तरह बजाते हैं क्या, नेम प्लेट तो देखो, सौरी सर, देखा नहीं, काय काम है तुमसे, क्या आपका इनाम शरत कुमार है, कौन है, कौन गंटी बजा रहा है, बच्चा सोर आथार उसे जगा दिया, अकल घुटने में हैं क्या, अब कौन चु क्या देखा, कौन है यह, रश्ना, तुमने इसे देखा कभी, नहीं सर, आरके पूरं फ्लाइवर पर तुमने योटन लिया था, हां तो, मुझे आरेस करने आया, इसने कंप्लेंट की, वारंट है क्या, काही जाला, काही प्रॉब्लम आहे का, अरे कुछ नहीं, आप जाओ अंदर जाके सोजाओ, जाओ ना, घर में और कॉन-कॉन है, इससे तेरे को क्या मतलब, कंप्लेंट है क्या, वारंट है क्या, हलो, मैं लॉयर हूँ, कोई आरा गेरा नहीं, कानून अच्छी तरह से जानता हूँ, पेपर है तरे पास, यो टीपर, हलो, है, है, सुनाई नहीं मेरी मीवी है, I'm sorry, हलो, हे, महां क्या देख रहा है, बानीकलवाल से, कुछ भी नहीं मिला न, हा, पुलिस स्टेशन आकर, कंप्लेंट कर देना, पर फिलाल अपना दर्वाजा बंद रखना, कम रचना, हा, हा, आता हूँ, सुभे होते ही आ जाओंगा, जरता नहीं हूँ त अच्छा सुनो रमेश, एक काम करो, तुम सुभा तक यही रुको, सार, यहाँ पर रुकना है, क्यों, कोई प्राब्लम है, नहीं सार, कुछ गडबड़ो तो फोन करना, चलो रचना, है उसे चुप करा, सुनानी क्या, कुलिस की नौकरी क्या कर ली, इन सब के घुलाम बन गया, छे, हलो, उस नमबर की गाड़ी ने वहाँ से योटन लिया था सर, फ्लायोर के कैमराज में साफ नजर आ रहा है, क्या वो वकील है, पता नहीं सर, उसके काले कोट को देखकर लगता तो है, हाँ, उस डारी के सारे नमबर्स को भी चेक करना, हम लोग चेक कर रहे हैं सर, थोड़ अचीब बात है, यूटन का सुन्दर की टैथ और बाके सारे मौतों से कोई नो कोई कनेक्शन तो है, रचनाक, कोई ऐसी बात जो तुम भूल रही हो, याद करने की कोशिश करो, उससे हमें काफी मदद मिलेगा, सर मैंने आपको सब बता दिया है, बाहर बते करना, शर अ, सर, सर, हाँ, उन सब के डीटेल मिले तुम्हें, यह सर, मिल गए, और वो डायरी में जो नंबर लिखे थे उनके, आपको जो भी जांकारी चाहिए थी, इसमें आपको मिल जाएंगी, ओके, तैंक्यों, तैंक्यों, सर, हाँ, ऐसा नहीं है, सर, मेरी बात तो सुनिये, सर, मैं तो मिनिस्टर साहब के केस में ही बिजी था, तब तक ये हो गया, हाँ, सर, हालात बहुत उल्जे हुएं, सर, गुद मॉर्निंग, सर, हाँ, सर, मैं जानता हूँ कि, जो लॉयर हमारी पुलिस जीप प आपके पास पहुचे है, सर, किसी भी तरह उन वकीलों के साथ प्रेस कॉन्फरेंस को टाल दीजे, प्लीज, मेरे लिए, ओ, ओकी सर, थैंक्यों, सर, मैंने तुमसे क्या कहा है, और तुमने क्या कर दिया, मैं इंवेस्टिकेशन कर रहा हूं, सर, उस लड़की को रिमांड ह या था, वो सब के सब मारे गए, सर, ये कैसे हो सकता है, नाएक्ट, सच कह रहा हूं, सर, हर केस आत्महत्या मान के बंद कर दिया गया, तो फिर, सर, I think, हमें इस केस की तह तक जाना होगा, तुम्हारे इसाब से, ये काम इसी लड़की का है, सवाल ही निया, सर, सारी रात व ये पोमिशन दीजे, सर, बेलकुल नहीं, तुम अब कुछ मत करो, सुंदर का केस क्लोज करो, बस, और फिर, दूसरे केस हमारे एरिया में तो हुए नहीं है, भूल जाओ से, अच्छा, वो लड़की कहा है, इंटेरोगेशन रूम में है, सर, आओ, रशना, रशना, कम, हमने तुमारे आटियो के फ्रेंड से पूछ दाज की थी, डॉन्ट परी, उसे कुछ नहीं होगा, पोस्त मॉटन रिपोर्ट आ गई है, तुमने सही कहा था, सुंदर की मौत में तुमारा किसी भी तरह का इंवल्मेंट है, ऐसा कोई सुबूत हमें इन गाड़ियों के नंबर और पते, किसी को भी मत बताना वरना तुम भास जाओगे, तुम्हारी संदगी बरबाद हो जाएगी, तुम्हारे ही भले के लिए कह रहा हूँ, इन चीजों को यहीं छोड़ दो, डियो अंडर्स्टैंड, नायक, सर, जाओ इसे घर छोड़ाओ अलो, नमस्कार सर, यस सर, हाँ सर, पोस्टमॉटम रिपोर्ट मिल गई है सर, सूसाइड की वज़े से केस क्लोज कर रहे है, हाँ, अपने इन्वेस्टर फ्रेंड को बता दीजे सर, उसका अकाउंट बचा हुआ है, ओके, ओके सर, थैंक्यू, रचना, तुम्हारा घर आगया, तुम बहुत थक गई होगी, जाओ आराम करो, सर, आपको मुझ पर यकीन है न, I trust you, रचना, मैं यकीन दिलाता हूँ कि तुम्हें इस केस में कुछ नहीं होगा, थैंक्यू, हुआ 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 है, हुआ हुआ है, दो आपको मिन दिलाऊ मस्ट में अरच काउना, Shally ratios करने में करने अम नहनfik म कि अर वाल में लगान जर से विपले को वोले जह है। Itsनन है सबस्क्रावी टा कि क करना व 그 में लगा कर दोर एम् है । कर दोगा कर दो लादी से कि नहां कुछा उुछा है अढ बहुड़ साफंड़ कर दो खर दो है हुआ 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 है हुआ है हाँ प्रभाकर तुम ट्राफिक कंट्रोल रूम कह थे वो सीसी टीवी की फुटेश तुमें मिल गई वो कुमार से भीजवा दो सर आपको हम तिनों का गुड मॉनिंग सर वो संता ये बनता और मैं जनता आपने वो पोस्ट मॉटम्स रिपोर्ट देखी वो रिपोर्ट तो हम नहीं तयार की है सर जी मेरा ये कहना है कि सारी रिपोर्ट सिवसाइट की ही है तो कुछ भी जो अलग हो या अजीब हो जी जितने केस मैंने हैंडल किया है न मुझे तो कुछ भी अजीब नहीं लगा और आपका सर पोस्ट मार्टम तो ये लोग करते हैं मैं तो से बॉड़ी उठाता हम आप एसे जाना क्या शाते हैं सर हां कुमार आओ सर प्रभाकर सर ने आपके लिए पेपर्स भिजवाई हैं थैंक्यू ओके सार हमें देर हो रही है हाँ आप जाहिए अगर जरूरत पड़ी तो मैं फोन करूंग आने के लिए शुक्रिया ओके थैंक्यू थैंक्यू अब है रचना यहां बैठती है न हाँ यही बैठती है पर अब तक वो आई नहीं है ओ ओके थैंक्स ओके है रचना मैं तुम्हें टून रहा था फोन नहीं उठाया और आज लेट भी आई हो तुम ठीक हो ना रचना ने ठीक हूं बस थोड़ी थकान है कॉफी असल में एडिटर से हां समझ गया तुम्हें काम होगा मैं बहुत में मिलता हूं बाई ओके बाई अपना ध्यान रखना एक्सक्योज मी सार आप बिजी हैं जी नहीं बताईए सार इस केस को हेंडल करते वाक्त मुझे उसमें कुछ अजीब लगा था बैठी सार मैं फिर से रिपोर्ट देख लूँ यह वाली नहीं सर ओ वाली कौन सा यह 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 देखिए यूफोर अम्रेला इस केस में यह निशान ही सबसे अजीब चीज देखी गई है सर नॉर्मली कोई भी मरते वाक्त अम्रेला कट नहीं बनाता है सर एकदम सिधा कट करता है पर यह सिधा नहीं है सर यह एक ओमनी है क्या नहीं सर फिर सुसाइड करने वाले कंफ्यूज होते हैं सर वो डिसाइड ही नहीं कर पाते कि सिधा कट मारें कि टेड़ा कट मारें अम्रेला कट का सवाली पैदा नहीं होता है यह अबनॉर्मल है सर इस केस में प्लेड गुमा कर कै से समझाओं यू जैसा हां यही तो इतनी देर से मैं आपको समझा रहा था सर अच्छा सर लगता है अब समझ गए अब मैं चलता हूं सर यह महजे कि इतिफाक है हमने अलड़ी प्रेश में स्टेटमेंट दे दिया है मुझे अब और कुछ नहीं कहना है प्लीज थैंक यू सर अब इस केस का पीछा छोड़ दो तुम खामका टांगडा रहे हो तुमारी वजह से एक लॉयर का पुलिस जीपर गिरकर मरना इस समय नै चाने गया था नायक किसी से यह मत कह दे रहा उसकी बीवी ने स्टेटमेंट दिया है कि लॉयर के उपर बहुत सारा लोन था उसका घर उसकी प्रॉपर्टी सब कुछ जब्थ हो जाएगा इसलिए डर कर उससे बचने के लिए बिल्डिंग से कूद कर उसने सुिसाइड कर अब यही बताना कोई सवाल नहीं यह सर आपसे बताया था ना सुंदर की मौत और यू-टर्न केस में एक कॉमन बात है मैं वही आपको लिए अपनी हरकत से बाज नहीं आओगे तुम मैंने कहा ना सुंदर केस क्लोज हो गया है यू-टर्न केस कोई है ही नहीं जा बहुत सा परण डिलेट कर दो जाओ आखिर इस यू-शेप का रास क्या है लोग मर क्यों रहे हैं कुछ समझ नहीं आ रहा है इन सब की मौत हो चुकी आखिर कौन मार रहा है इन्हें उझे पता लगा नहीं होगा भाया भाया मुझे माफ करतीचे मैं नहीं जानती थी कि ऐसा होगा यह रख लीजे ले लो ना अरे अरे प्रेशर ज्याद है देखो रशना मुझसे कुछ भी छुपाना मत क्या कल रात अगर मैंने कुछ गलत कह दिया हो तो प्लीज मुझे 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 माफ कर देना नहीं नहीं आदित तुम बेकार में इतना सोच रहा है ऐसा कुछ नहीं है बचाने होगा प्रभाकर से कहो इंसे बात करें चलो चाल ठोकाई करा हूं तेरी उनके साथ जाए अब क्या हुआ अब क्या हुआ अब यहां से यूटन नहीं ले सकते प्लीज गो स्ट्रेट प्लीज सिखा मत आपन इधर से यूटन लेंगा तेरको क्या तेखिए यह बिल्कुल गलत है यह ट्राफिक वाली बाई चल अपना काम करना अरे मुन्ना यह ट्राफिक वाली नहीं यह एंजियो वाले एक्स्ट्रा चोचले ट्राइविंग की टाइम पर फोन पर बात नहीं करने का सीट बेल्ट लगाने का देखिए मैं इंजियो अगरे से लही हूँ अकनब यहां से यूटन लेंगे तो प्रॉब्लम आपको ही होगी प्रॉब्लम? अरे कैसी प्रॉब्लम बात को समझे यहां से यूटन लेना अलाउट नहीं है फ्लीज मैं आपको यह करने नहीं दूगी ए क्या मतलब यह फ्लाइवर तेरे बाप का है जो हमें जाने नहीं देगी ज्यादा दमदाटी मत कर डर जाएंगी अच्छा सुन मैं यूटन नहीं लेंगा सीधा जाएंगा तू आती ही ग अपने वाप को दिखाना है साधी करेगा तेरे साथ अब क्या मत करें यह ले पोज में ले यह ले एजबुक में जालना मस्त लाइक मिलेंगे आप उनको भी टैग करना है सर किसी भी तरह उन दोनों की जान बचा लीजे प्लीज मैंने उन दोनों की बाइक्स की फोटो ली हुए सर यह देखे अगर तुम्हारा इस केस से क्या तालुक है सर यह आप क्या कह रहे हैं सर उस फ्लाइवर पर से यूटन लेने वाले हर आदमी को एक प्लान के तहत मार जाता है सर अगर वह यह मत बताओ तुम जासूस हो या सियडी मैं तुम्हें पहले भी कह चुका हूं कि अगर इस केस से किसी भी तरह का तालुक रखोगी तो जरूर भस होगी मैंने कुछ नहीं किया सर मैं तो सर्फ आपकी हेल्प कर रही थी सर सर उन लड़कों की जान रचना रचना देखो प्लीज नाराज मत हो इसमें तुम्हारी ही भलाई है आप लोग इतने लापरवा कैसे हो सकते हैं सर उन दोनों की जिन्दी की खत्रे में हैं उन्हें कुछ नहीं होगा रचना बिलीव मी सर कल आपके ही सामने उस वकील की मौत हो गई सर या भूल कैसे सकते हैं आपने खुद देखा था देखो मुझे अपने सीनियर की ओड़र्स फॉलो करने पड़ते हैं समझने की कोशिश करो ओ कैसा तो आप अपने सीनियर के ओड़र्स फॉलो करें लेकिन अगर कल उन्हें कुछ हो गया तो ना चुप नहीं बैठोंगे चलाओ कि अच्छा नहीं आती अपनी जिंदी करने के बजाए विदको फासी को नहीं लगा लेते अब सब्सक्राइब अब यह राजू क्या हो गया रहे तिरको अब उटना बिर से चड़ा लिए क्या उटना अगर का फसक है यार श्येख सर ये लड़का इशारा करके हमें कुछ बताने की कोशिश कर रहा है आपको कुछ समझ आया सर ये कौन सी जगे है सेफ तो है न इसी जेल के निचे एक बेस्मेंट है ये यहाँ सेफ है आज रात वो यही रहेंगे कुमार सर बेस्मेंट की लाइट्स आफ कर दो हो के साथ, होने आराम से सोने दो रचनो, जाए भी लो नहीं सर, थैंक यू अधरक वाली यह भी हो थैंक यू फो बिलीविंग इन में आप उन्हें अपनी निग्रानी में रखेंगे तो एम्शूर उन्हें कुछ नहीं होगा इस मैं ड्यूटी रचनो, उस वकील के मरने के बाद मैं कोई चांस नहीं लेना चाहता सर, उस वकील के डेथ केस में कोई प्रॉग्रिस होई उसकी इन्वेस्टिकेशन चल रही है उस पर बहुत कर्स था और परिशान होने की वज़ा से उसने सुिसाइड कर लिए सर, उस ब्रिज के यूटन का और इन सब लोगों की मौत का कोई कनेक्शन हो सकता है, सर इन्वेस्टिकेशन चल रही है, रचना सर, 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 कुछ गढ़बर है, सर प्लीज अंदर चलिए क्या होआ, रमेश पकड़ो इसे लाइए, मुझे दे दीजे देखे, सर, वो थोड़े दिर पहले अचानक खड़ा हुआ, और तब से आगे पीछे आगे पीछे घूमता ही जा रहा है, मुझे डर लग रहा है, सर, अब हम क्या करेंगे, सर करने की कोई बात नहीं है, लाइट्स होन कर, हाँ, हाँ, कर दे तो, शक्ति को बला लो, हाँ, हाँ, सर राजू, मार क्यों रहा है, सर आपने बलाए, शक्ति, वो दोनों आपस में ज्जगड रहे, जा उन्हें कंडरोल करो, क्या हुआ जिस ठाली में खाता है उसी में छेट करता है, माना जाता है मुझे? अर्या आखिर मेने किया किया है, राजू, ए राजू सर ये दोनों आपस में लड़ क्यों रहे हैं? ना बोला था, तो डलनी ने को ना बोला था में का बोला था? ए कोड़े दूए? 알아 मुएंड़ू ट्रवादकर जल्दी करो सर्विलेंस रूम में रूम लेए ठाडूनगा, मार रालूँगा मार रालूंगा लेए ठाडूनगा क्या कर रहे हो, अब तक दर्वासा क्यों नहीं खुला लो मुझे दो, मैं ट्राइकर तो क्या हो गया सर, ये लोग लड़ क्यों रहे हैं तुम यहीं रुको, मैं देखता हूँ आप रुकिये सर, मैं जाके देखता हूँ अई शो, आँ सर समभालना रुक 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 रुबा कर जाओ और उन्हें जल्दी रोको आमें जाराओ सर, यहां दर्वादा नहीं खुल रहा है अड़ो यासे नहीं छोड़ूँगा नहीं छोड़ूँगा नहीं छोड़ूँगा अगर दर्वादा ने खुल रहा है तो दर्वादे को तोड़ दो अगर दर्वादा ने खुल रहा है अगर दर्वादा ने खुल रहा है तो दर्वादे को तोड़ दो चलो सब लोग धके लो बचाओ मुझे बचाओ सर दर्वादा जाम हो गया हम लोग कोशिश करने खुल लही रहे सर फ्लीज सर बचाओ मुझे सर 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 लशना तुम यही रुको मैं आप यहार क्यों यही रुटर्ण अब तुम मरेगा तुम लोग कर क्या रहे हो तु नहीं बचेगी तु मरेगी मैं तुझे बहार डालूगा जस्ट मूव चलो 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 शक्ति गेट खोनो जल्दी जी सर सर यह तो लॉक है सर और इसकी चापी भी अलग है हमारे पास टाइम नहीं है सर जारी कीचिये लगता है वो बेहोश हो क्या है ताले को तोड़ दो रशना तुम सुन रही हो तुमारी अमास नहीं आरी है रशना मेरी बाद का जवाब दो सर जालो सर तुम ठीक तो हो ना सर वो मुझे घूर रहा और मुझे मारने की दंकी दे रहा है कौन घूर रहा है जवाब तो रशना सर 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 रही को रहे है सर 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 जाओ, तोर दीजी जाओ, पकड़ो इसे, खिचो इसे, खिचो इसे, खिचो इसे, कज के पकड़ो, कज के, मचब रह लग़ा है, सर्फ, पोली सारा क्यो गणा है, जो तौच दौच दौच लेग़ आओ, हां गर ता, या सर् यह लीजे शागरा नहां तो खोल बंद करो को अंधर बचाए Теперь सब्सक्राइए कुमार चुप जो निया कि नहीं जुट्मफेज़गा क्रेड़ ना सोगेट में ज़िए्टर कुमार मज़याए humour un परगुजे से जिलें कुछ रहीं जुद रोल को रहीं कुछ रहीं रभागर उसे रहाँ य य राख रख जिलें जो रखी जी जी सिर्ढ रहाँ रहाँ लिए परभागर साहर एल्ब में गार प Cabinet असके प्रफ भाख सार सरू आäs था खाल राजिये मेरादब्ष सर्प सिर्प प्लीजattack सर्फ सर लाज। में देश कोई था औरो मदा दो दूम्हीं कुछ नहीं होगा हम रहेना ? सर जरा संबल कर प्रभाट खेश दन्या हो गया मैं इद का चान्द हो गई यो तुम ताइम मिलने का हुआ अरुगा गैस यह सर अब्लेस गो कैनी प्लेज की आइस रचना, यह क्या होगा तुम रोकियो रही हो, तुम रोकियो रही हो, सब ठीक हो जाएगा I'm sorry, Aditya, किसलिए? कई दिनों से मैंने तुम्हें परिशान किया, पिछले एक हफते से, लगता है तुम मुझे अपना नहीं समझती, और इसलिए तुम जरूर मुझे से कुछ छुपा रही हो, नहीं बताना तो मत बता, लेकिन इतना याद रखो के बुरे वकपर हमेशा अप और थोड़ा बहुत काम का प्रेशर है, ठीक है, छोड़ो इन बातों को, तुम्हारे प्रेशर को कम करने के लिए, मेरे पास एक तौफ़ा है, भूल गई? अरे तुमने आरके पूरं फ्लाय ओवर पर हुए एक्सिडेंस की रिपोर्ट मांगी थी ना, ये वही है, तुम्ह प्रिमा जी मुझे जब देखो काम शिप काती रहती, मुझे जाना होगा, सॉरी, ये टेक एर, ओके? हाँ, प्रिमा जी, सिग्नल पर यह आ रहा हूँ पास करो, अब दूसरा कैमरा दिखाओ सब मरे लिए तुम्हारे सामने लडाई होती रही, तुम्हारे ही सामने गोली चली, और वो मर गए, सर्फ दो दिन में तीन लोग मारे गए, वो भी पुलिस वालों के सामने, कल ही मैंने तुम्हें वर्निंग दी थी ना, कि सीनिय के ओर्डर्स फॉल होंगे, फिर भी तुमने मेरी बात नहीं मानी, I'm sorry sir, कुछ तो गडबड है, कोई तो ऐसी शक्ती है जो ये सब करवा रही, Stop it, Naik, जो तीन लोग मरे उनमें बस दो ही करेक्शन्स है, पहले हो तुम, दोसरी तुम्हारी फ्रेंड, रचना, तुम लोग वहां क्या कर रहे थे, खड़े-खड़े तमाशा देख एंक्वारी पूरी होने तक, यॉर सुस्पेंड़ेड़, रिटेश, हाँ, मेरा नम रचना है, मैं टाइमस ऑफ इंडिया में काम करती हूँ, मुझे आप से कुछ बात करनी है, किस बारे में, मैं आर्कियोपूरं फ्लावर पर होने वाले आक्सिदेंस पर एक स्टोरी तयार कर रही हूँ, उस सिलसने में आप से बात करनी है, माया औ मेरी वाइफ भी जॉब करती थी, हमारे जिंदिगी सुखुन से गुजर रही थी, रोज शाम को घर लोटने के बाद मैं जर्ना के साथ घंटों खेला करता था, यही लाइफ थी, सब अच्छा चल रहा था, हमारी बेटी ही हम सब की दुनिया थी, फिर बहुत सब, सब तम हो गया, I'm sorry sir, उस दिन जर्ना का बद दे था, माया उसको शॉपिंग पर ले जाना चाहती थी, जर्ना बहुत ज्याधा खुश थी, वो नौ मार्च का दिन था, Sir, उस आक्सिजटन के बारे में कुछ बताएंगे, आखर उस रात हुआ क्या था, माया, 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 help, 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 जर्ना, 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 पुलिस ने राष ड्राइविंग के खर, केस को बंद कर दिया, माया समाल कर ड्राइव किया करती थी, मैं जानता हूँ, लेकिन एक् उस फ्लायोवर से गुज़ी थी, उसी कार ने एक्सिडेंट कर दिया, ट्राफिक क्यामरा में उस कार की फोटो रिकार्ड भी हुई थी, पर, पर पोलिस ने, कोई इन्वेस्टिकेशन नहीं की, एक रात में, सिर्फ एक रात में पूरी फैमली खो दिया, मुझे आपको यह सब याद नहीं दिलाना चाहिए था, कोई बात नहीं, इसमें आपकी कोई गलती नहीं, हाई, रचना, हलो, पुलिस स्टेशन से मुझे पता चला, I'm sorry, मेरी वज़ा से आपको यह सब झेलना पड़ रहा है, नहीं, कोई बात नहीं है, वैसे केस तो चली रहा है, सब ठीक हो जाएगा, पर मुझे बहुत बुरा लग रहा है, डोंट फिल बैट, यह सब तो होता रहता है, कल रात वहाँ ऐसा क्या हुआ सर, रिपोर्ट से पता चला कि उन्होंने ड्रग्स ले थी, हो सकता है उस ही का सरो, सर आज मैं रिटेश नाम की एकादमी से मिली थी, फ्लाइवर पर हुए आक्सिडेंट में उसने अपनी फैमिली खो दी, यह फ्लाइवर तुम्हारे दिमाग से निकली नहीं रहा है, एक मिनट, यह देखे सर, रिटेश की वाइफ और उसकी डॉटर रोड आक्सिडेंट पे मारे गए थे सर, वो यहाँ अकेला रहता है सर, उसकी बातों में कुछ बहुत ही अजीब था सर, आपको इन्वेस्टिकेशन करनी चाहिए, रचना, बस अब बहुत हो गया, इस केस में ऐसा कुछ भी नहीं है जो तुम कहना चाहती है, सर, यह मौतें आपस में जुडियें आप भी जानते हैं, सुन्दर की मौत, वकील की मौत, और उन दोनों बाइक वालों की मौत में शक्की स्वेश सिर्फ और सिर्फ तुम पर जारीये पता हैं? मैं इसमें शामिल नहीं हो सा, यह मैं जानता हूँ, पर बाकी तो नहीं जानते न, तुम फंस चाहोगी, सालों तक पुलिस स्टेशन और कोट के चकर काड़ोगी, फाइनली वो तुम्हें ही कातेल ढहराएंगे, सर, उस फ्लाइवर पर जो भी यूटर्न ले रहा है, वही मर रहा है, और आप कह रहे हैं कि मुझे चुप रहना चाहिए? रचना, मैंने बहुत सी मौते देखी, बाद में कुछ नहीं होता, और तुम्हें भी यही मान कर चलना चाहिए. हलो प्रभाकर? कुछ सवानों के जवाब, तुम्हारे लिए चानने बाँ हो सकते हैं. अब मैंने ये केस शोड़ दिया है, तुम्हारी मदद नहीं कर बाऊँगा. खचानओे लिए खर को सकते ही नहीं है, तुमम्हें हुता है। जन सुङ vários देले ऑफाफ किया है हीजआ क来 मैं दो हमने थे पॉकंप करान कि अजब कि सर यह यूटरन केस की पूरी फाइल है थांक यू प्रभागर सर मुझे लगता आप बिल्कुल ठीक कर रहा है चलो तुम्हें तो यकिन है ले कर दो हो है पृई ठीक स्पच्च्छ कर दो दो कि वया है कि कि वदे pick क्या हुआ बिटा इतनी रात को फोन किया सब ठीक है ना हाँ मा सब ठीक है शादी के लिए लड़का मिला या अभी तब ढूंडी रही है फिर से ड्रामा शुरू मत करो मा खाना खाया बस अब तरी वारात में जीवर के खाऊंगी पापा कैसे है यहीं बड़े घर राटे ले लेके नाक में दम कर दिया है ठीक से बात करो ना मा नहीं तो मैं फोन रख दोंगी प्लीज पापा ठीक है मैं ठीक हूँ तेरा टॉगी भी ठीक है और कुछ पूछना है मा मुझे बहुत डर लग रहा है अर्चु कुछ गडबड ह मा आफिस में एक लड़का है जो आरे वा एक ली आती हूं उससे मिलने के लिए उसके मापाप का नंबर भेज मैं कली उनसे बात करूंगी मा मा अभी बात वह तक नहीं पहुची है तो कहां तक पहुची अ मैं उसे पसंद करती हूं और वो भी मुझे बहुत पसंद करता है तो पड़ी लिखी है, सुन्दर है, तुझे कौन मना करने वाला है, दिया लेके ठूड़ेगे न, तो भी नहीं मिलेगी तुझे असी लड़की, मा मा बस करो, ये डायलोग्स बारने बंद करो, मैं फोन रखती हूं, बाई, रचु, नंबर तो भेच, I love you. झार! प्रेव प्रेव श्रेव पूब से अप्राइब प्रेव लुप है। तो डो तुकhoven चुकर सेती नदने का के हुआ हाण ması तॱ्ट ही उलतकि कि पाया कुण laugh आप बाए उन्हें आप पिसन्हें ठुज हो गैफ दौरी बाए आप हो आप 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 हो आप आप अप कुछ घएँQué! चाहाँ ए एया जजज बनारा फॉंस घाहा, दो प्रवी खुदान प्रवार कि अदोंस प्रवाँ कि अड़ ए हाँ!! हाँ!! अरवाँ अरण दो अरण प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प् झालिख झालubर हम व değil और और हम एक है... वहाला से पहते है? क्पाल topics प्रेंच, छोराओी जरना, खालो बिटा। एक टुकडा खालो, बस। नहीं मम्मी, प्लीज। ये तुम्हारे लिए बहुत अच्छा है, खालो। मम्मी, मान जाओना, मुझे नहीं खालो। वो फोस्जित नहीं करते नहीं माँ प्लीज देखो जरना नहीं खाओगी तो ममी गुस्सा हो जाएगी चुप चप खालो माँ मेरे लिए बरुन लाई हो ना हाँ हाँ यहीं कहीं पर रखा होगा जाओ जाकर ढून लो हाँ जल्दी आना लोड कर खाना है और गिरना मत ओके मा तो मेरी बेटी की मौद की वजए तुम हो नहीं आज रात उस लाइओवर के डिवाइडर ब्लॉक्स जिसने हटाए हैं वो तुम हो मैंने तुम्हें देखा मैंने कुछ देखिया मैंने अपनी आँखो से लिखा उस दिन तुम ब्लॉक्स अटा रही थी अपनी जल्बासी में तुम्हें इतना भी नहीं सोचा कि किसकी जान को खत्रा हो सकता है तुम नहीं मेरी जर्णा का कतल किया है मैं तुम्हें नहीं जोड़ूँगी तुमने मेरी बेटी को क्यों मारा नहीं मैंने नहीं मारा तुम जूट मत बोलो हाँ मैंने वो ब्लॉक्स हटाए थे यह जाने के लिए क्या आखिर हो क्या रहा है लेकिन अक्सिदेंट के दिर वो डिवाटर ब्लॉक्स मैंने नहीं हटाए थे मैं सज़ कह रही हूं मैंने जिससे भी ये पूछो वो ये ही कहता है कि उसने ब्लॉक्स नहीं हटाए पर उस रात को मैं और जर्णा उस फ्लाइओवर पर आराम से जा रहे थी जर्णा तुम्हें नीन तो नहीं आ रही न बेटा नहीं मम्मी नहीं आ रही है तुमने ब्लॉक्स हटाए और हमारा अक्सिदेंट हो गया मैंने नहीं हटाए और उसके बार जब होश आया तो मैं एम्बिलेंस में थी अक्सिदेंट के तुरंट बाद अगर इने लाया गया होता तो अच्छा होता काफी खून बह गया है इनके साथ एक बच्ची भी थी ना वेचारी बच्ची तो हाथसे के वक्त ही मर गई अरे ये बहुत बुरा हुआ उसकी बाडी को पोस्टम के लिए भीज दिया क्या हाँ भीज दिया मम्मी बाइ ज़रन दो ज़रन मामी आजा मेरी गडिया सिर्फ पात साल की थी मेरा अच्ची, ये भी नहीं जाना थी कि मिलत ग्मुना होती है, और पता हैं, उसके दिन उसका बन दे भी था, वो दिन उसका आख्री दिनबथ क geben मम्मी, क्या आप रो रही हो मम्मी, मम्मी को क्यों रला रही हो नहीं, नहीं, आंटी ने कुछ नहीं किया, मम्मी की आखों में कुछ चला गया का इसलिए मम्मी, आप मुझे कहानी सुनाओगे ना तुम जाकर बेट पर लेटो, मैं अभी आती हूँ, फिर तुम्हें कहानी सुनाओगी ठीक है मा गुड़नाइज जर्ना में कुछ नहीं जोड़ दो प्लिज, जोड़ दो में इस हैं मैं कुछ नहीं, मैं खतव कर लोगी हैugen एकना कि उस ने किस ने बॉग से शापनाए थेरन की तेसं तबकांगे हैं और किसने यर डाल आ था सभी मैं सँधर्र बताऊंगे उस आत्मी का नाब मैं जरोड बताओं कि पलीज में जड़दो, प्लीज, प्लीज, मेरी बात का यकीन करो. एक दिन, एक दिन मैंने देखा कि रोड ब्लॉक साड़े हुए, तो मैंने ठीक कर दिया था. मैंने दुआरी मेटी को नहीं बारा, सहाज कहा है हूँ. चलो मान लिया, ठीक है, तो मैं एक मौका देती हूँ, कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है अगर एक वीक के लिए हम इन्वेस्टिगेट करते रहें, आप सौरी हाँ, लो इसे, अलो आदेते, देखो मैं मीटिंग में हूँ, बाद में कॉल करता हूँ, आदेते, मेरी बाद समझने की कोशिश करो मैं मीटिंग में हूँ, ओके तो मैं एक मौका देती हूँ, कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है मैंने उसे देखा है, रचना, वो मेरी हाथ की नस, काटना चाहती थी, बिलीव में, बहुत हुआ रचना, ये तुम्हारा वहम है, मेरी मानों तो उसके बारे में सोचना बंद करो, देखना सब कुछ ठीक हो जाएगा, नहीं, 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 सर, जिसने उस दिन ब्लॉक से तो उसे ढूड़ना ही होगा, चाहे कुछ भी हो जाएगा, रचना, समझने की कोशिश का, सर, अगर आप मेरी मदद नहीं कर सकते, तो कोई बात नहीं, मैं खुद अपनी मदद कर लूगी, तुमने कुछ खाया, रचना, तुम खाओ, मैं फ्रेश होकर आता हूँ, कि को मैं खाया, तुमने कहा हुआ है, कि कि अचना ही भी होगी, तुमने की कर दो लूगी होगी होगा है, हम मैं खら待 दोस्ते की कि घुम होगी, तुमने की कि तब टूँ एलत हrau है। अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं होता तो आप ये सब भी करते सा तुमारी डायरी में जो दस नाम थे उनके फोचोज और डीटेल्स मैंने चेक की इन सब में एक कॉमन बात है हर जगह एक यू शेप दिखाई देता है सुंदर, श्री निवासन और वो दोनों लड़के जो बेस्मेंट में मरे थी ज़र ये देखो और ये कोई इतिफाक नहीं है रशना तुमने हाली में कहीं यू साइन देखा है कुछ याद नहीं आ रहा सा सोचो याद करने की कोशिश करो किसी तरह का पैटन या औबजेक्ट इन सब से मिलता हुआ कुछ मैंने ऐसे किसी चीज़ का ध्यान नहीं दिया सा ठीक है चलो चलते मांबी हाई मलिक ओ हेलो सर आप यहाँ कोई जरूरी काम हाँ वो नौ मार्च को आरके पुरम फ्लाइवार पर एक एकसिडेंट हुआ था उसके फुटेज देखनी ये सर जस्से मिनिट सर यहाँ तो कुछ नहीं है आप उस मा बेटी वाले एकसिडेंट की बाद तो नहीं कर रहे है हाँ सर बच्ची फ्लाइवर से रेलवे ट्राक पर गिरकर मर गई थी ये वही केस है सॉरी सर तब तक उस फ्लाइवर पर कोई कैमरा नहीं था कैमरा नहीं था? ऐसा कैसे हो सकता? वहाँ पर कैमरे एकसिडेंट के बाद ही लगाए गए सर वो एकसिडेंट डिवाइडर ब्लोक्स खिसकाने की वज़ह से ही तो हुआ था जिसने वो क्या उसे ही ढूड़ना है मैडम जब वहाँ कैमरा था ही नहीं तो खोजेंगे कैसे? फ्लाइवर के शुरू और आखरे में कैमरा है ना? यस सर, वो हैं मुझे उनकी फुटेज दिखा ये ट्राफिक फुटेज 9th मार्च का है उस गाड़ी का नंबर क्या है? हम चेक कर लेंगे कि वो फ्लाइवर से गई या नहीं वही तो पता लगाना है सर अगर आप नंबर नहीं देंगे तो हम खोजेंगे कैसे? फ्लाइवर पर जाने के बाद अगर कोई तुरंट लोटता है तो मतलब उसने यू टन लिया है, करेक्ट? यस सर, ऐसा होना पॉसिबल है सुपर फ्लाइवर पर चड़के वापस लोटने में कम से कम 10 से 12 मिनट का वक लगता है तो सबसे पहले लोटने वाले ने वो ब्लॉक्स ज़रूर हटाए होंगे, राइट? आपने बिल्कुँ सही कहा फ्लाइवर की एंट्री की फुटिज से हम ब्लॉक्स हटाने वाले को देख सकते हैं मलिक, can I see the footage? जी हाँ, मैं दिखाता हूँ सर, स्क्रीन के इस तरफ वो ट्राफिक है जो फ्लाइवर के उपर जा रहा है और इस तरफ फ्लाइवर से उतरने वाला ट्राफिक है पहला आदमी जिसने ब्लॉक को हटा कर यू टर्न लिया होगा वो स्क्रीन के दोनों तरफ दिखाई देगा बहुत अच्छे मलिक, सर, प्लीज फुटिज प्ले करो आप इसे ध्यान से देखेगा, अगर कोई शक हो तो बताईएगा सर, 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 वो रेड जाकेट थोड़ा सा रिमान करना पॉस, रोको मलिक देखकर तो ही लग रहा ऐसा इसने पूरा फ्लाइवर क्रोस नहीं किया बीच से ही यूटन लेकर लोटाया मलिक, उस गाड़ी का नंबर निकालो मुझे इसकी सारी इंफर्मेशन चाहिए ओकी सर, रचना, तुम गाड़ी में बैठो, मैं आप ही आए सर, इस बाइक के सामने का नंबर प्लेट नहीं है, देखे नंबर प्लेट गाड़ी के पीछे है, उसे जूम करो इन सब में एक कॉमन बात है, मरने वाले को हर जगए यूशेप दिखाई देता है तुमने हाली में कहीं यूशाइन देखा है रचना, उस गाड़ी बाले का नंबर और अड्रेस मिला है क्या हुआ, सब ठीक है ना रचना, रुको, रचना क्या हाँ कि अ अजयो रहते हु, पाराफ से भीला है, पारामा है, जरली एंगता पारामाला है, कि अणिए पारामा थीजारा है. मामी बाल है! झाल आए उना झाल खब कर दो चूँआ है हुआ प्रश्वार सूभावार नहीं दूर्ट बढ़ा नहीं पर तुम्हें वहां से मिला उस से क्या बात करना चाहती हो अलो यह तुमारे भाई का नमबर है हां दो साल पहले वो यूए श्छिफ्ट हो μगया बैंक्स के मैं तो रोज आरकेपूरा फ्लायोवर से ही जाता हूँ मलिक, सर्व, क्या बात है? आपको कुछ दिखाना है क्या है, एनी प्रॉब्लम? मेरे साथ आईए रचना हर बात के हद हो दिया अखिर हुआ क्या है बताओ तुम, कहा हो तुम? तुमने हैं से मार दिया क्या? तुमने ही उस आरके पुरम फ्लायोवर से ब्लॉक सटा के यूटर लिया था वो बच्ची तुम्हारी बाजा से मर गई तुमने हैं से मार दिया अरे कौन सा एक्सिडेंट, कौन सी बच्ची मुझे कुछ भी नहीं पता तुमने लाल जाकेट में अपने भाई की बाईक से फ्लावर क्रॉस किया था मैंने च्राफिक क्यामरा में देखा है वो तुम हो मैंने कभी सोचा नहीं दार देते हैं मैंने नहीं सोचा प्रचनाब, मैं सालों से उस फ्लावर से आता जाता हूँ लेकिन आज तक मैंने कोई डिवाइडर नहीं हटाया सर, इस गाड़ी को ध्यान से देखिए हाँ, इसने लाल जैकेट पहनी और कुछी देर बाद ऑपजिट लेन से लोटने वाली गाड़ी को देखिए देखा आपने? डिवाइडर को हटाते वक्त तुमने मेरी शकल देखे क्या वहाँ पर? नहीं देखा लेकिन तो फिर, तुम कैसे कह सकती हो कि मैंने नहीं किया है वो रोज हजारों लोग गुजरते हैं वहाँ से उपर चड़ने वाली बाइक और उतरने वाली बाइक दोनों अलग है उस दिन भाई की बाईक को सर्विसिंग के लिए देना था मेरे पास टाइम नहीं था इसलिए मैं गराज नहीं जा पाया मैंने बाइक को पिक करने के लिए मेकानिक को फ्लाइओवर पर ही बुला लिया जब फ्लाइओवर के दूसरे साइट की फुटिज देखी तब मैंने नोटिस किया सर सेम वेहिकल, सेम कलर, सेम मॉडल, बस रिजिस्ट्रेशन नमबरा लगे अरे इंजिन में से बहुत आवाज आ रिए अच्छे चाक करना, घर्चा वाट्सअप करना उसके बाद हमने बाइक की अद्लाबदली कर ली, मैंने उसकी बाइक ले ली और वो मेरे भाइक की बाइक लेकर वहां से निकल गया बस इतना ही हुआ था तो तुमने डिवाइडर ब्लॉक्स नहीं हट आए थे ना क्यों हट आओंगा मैं लाइफ में सीधा चलने वाला इंसान हो रचना मैं यूटन नहीं लेता तुम्हें एक मौका देती हूँ कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है सर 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 वो लाल जाके ओ माई गॉड यह मने क्या क्या रचना तुम सुन रही हो अलो अदेत्या तुम कहा हो मैं तो अपने घर पर हूँ क्यों एक मिनिट जरा होड करना कुई आया है अदेत्या अदेत्या प्लीज मत खुलो दर्वासा मत खुलो अदेत्या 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 काने इसरी अदेत्या कि आजए सब्सक्रेज आज़ो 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 भाया वे माई बाट्मर्ट्पन। चलो जल्दी जी मादम हलो हलो रचना हलो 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 रचना मैंने जो अड्रेस दिया है वो गलत है उस लाल जैकेट वाले ने ब्लॉक्स नहीं हटा है सर मैं जानती हूँ कि ये आदमी वो नहीं है तुम्हें कैसे बता वो लाल जैकेट वाला मेरा दोस्त है हम दोने एकी ओफिस में काम करते है ओ माइगोड सर, सर मुझे आपकी मदद चाहिए रचना क्या हुआ, बात क्या है सर आप मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगे तेकिन मेरे दोस्त की जिन्दी की खत्र में सर वो उसे मार देगी सर अब मेरी मदद कीजे सर तुम का प्राओ मत में आपियाता हुआ आगे से लेफ लेलो वितिश येस कौन है? अरे हमें लेफ जाना है हलो, कौन है घर में? जबाब दो रशना, रितेश मेरे साथ है मैं वहीं आ रहा हूँ बाइ क्या आप मुझे बदाएंगे कि क्या हुआ है? जिस दिन तुम्हारी वाइफ और बेटी का एक्सिडेंट हुआ था उस दिन किसी ने फ्लाइवर पर डिवाइडर खिसका दिये थे आपके कहने का क्या मतलब है सार? क्योंकि जिस गाड़ी वाले ने प्लॉक्स खिसकाए थे उसने वापस नहीं लगाए जिसकी वज़ा से तुम्हारी भीवी और बच्ची का एक्सिडेंट हुआ ऐसा हमारा मानना है रितेश हाँ हलो, बोलो मलिक सर, जिस गाड़ी ने यूटरन लिया था हमें उसका नंबर मिल गया है वक्का भाई है ना? येस सर, 100% उसका नाम और अड्रेस मुझे वाट्साइब करो येस सर, बेस्टांट नितेश, आप वेच प्लॉँ? 13 रितेश, मैंने तुम्हारी बीबी और बच्ची को कल रात अपने घर में देखा था मैं अपनी जर्णाती मौत का बदला लूँगी मैं किसी को नहीं जोड़ूँगी मैंने इन लोगों को भी मारा मैं तुझे भी मार डालूँगी क्यान आप किस्यात्पिक अछिए हुर जुए जाओ जाक mich अर islands घम ho चिरहा चल्डिकर जाओ जल्डेक्टthest द्र है कहाँ है कि अर ग Gaming अच ऑधल मुँख्द हाद विलेख जाओ जैने जल्देकर पगरां जन्न झडिकर अच पबगर La चल्दिकर द्रहेगें जल्दिक prim आठिधि, तुम ठीको, आठिधि, कवाओ मत! आठिधि, तुम ठीको. बस सांस लेते रहो. वो यही है. जुप लो हो, रचना. वो यही है, जल्दे निकलियो साथ. वो यही है ए रहो हो। समल ngокर अठिधि, आरम से. नितिश? नितिश? जर्णा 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 मेरी पेटी तू कहा चली गई थी मैं कितना परिशान था मैं कहीं नहीं गई था मैं यही तुमारा इंतजार कर रहा था अब तुमा गई हो मैं कहीं नहीं जाऊंगा माया, तुम्हारे मेरा नहीं रह सकता है, ममी का है माया, तुम लोट आई तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, और उसकी जान क्यों बचाई माया, तुम कैसी हो माया वो ज़र्णा की मौत का जिम्मेदार है, मैं उसे छोड़ूँगी दू अना, अदेती, यहाँ बैठो, रश्णा, तुम अदेती को समालो, मैं अमिलोन्स को फोन करता हूँ अदेती, अदेती मुझे बात करो, अदेती मुझे बात करो माया, एक्सिडेंट वाले दिन, मैं, मैं घर लोट रहा था हेलो, हैपी बस्ड़े कुरिया आप कहाँ है, आप घर क्यों नहीं आए पापा बस रास्ते में हूँ बेटा, यहाँ पानी बहुत बरस रहा है, ट्राफिक भी बहुत ज्यादा है पापा, आप मेरे लिए गिफ्ट ला रहो ना अरे अरे अरे, भू तो भूली गया, फोन मम्मी को तो तरह मम्मी, पापा कहाँ हो तुम? मया ज़दना का गिफ्ट में आफिस में भूल गया हूँ तुम बाकी की शॉपिंग करो, मैं गिफ्ट लेके घर पहुचता हूँ, ठीक है? ठीक है, घर जल्दी आना अरे, मैया, मैंने सोचा भे नहीं था, कि मेरी गलती की वज़े से, मेरा पुरा परिवार महरा जाएगा आराम से, आराम से ऑचाएगा अधेखा अधेटा कहरी सास्पर भी वह बलॉक्स भागश गटाने वाला कोई और नहीं बल्कि रिदेशी था माया, आम रहली वरी सॉर्य माया माचू मुझे माया, माया आराटो बचे सार्व तमने मेरी जर्णाक को मारा मेरी सारे दुनिया मेरे सब के सब मेरी जर्णा के साथ चुड़े हुए थे तुमने सारे तोर दी माया तुम जर्णा के कौनी हो मम्मे जर्णा प्लिस पापा को मत मारो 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 कि बिटा, हाँ? मैं मेरे कुछ निख करूगी निटेश! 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 माबा! निटेश! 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 जड़ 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 जहर्णा तुम्हें बहुत याद करती हैं, वो तो ये भी नहीं जानती कि वो मर चुकी है डाड़ी कहा है, डाड़ी कहा है कि रट लगाय रहती है, और मैं पहाने बनाती रहती हूँ अब मैं उसे क्या बता हूँ, कि उसकी मौत की वज़े उसके डाड़ी ही है तुम्हें जितार के साथ सितार हो, यही तुम्हें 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 तर्थ के साथ सितार हो, यहीं तुम्हें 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 जना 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 ञेने औ只是 एजना जना जना जना। जना जना सुर जना जना झाल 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 झाल